नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में तो दोस्तों किसी को गीफ्ट करने के लिए आप कहीं ओडर करते हो तो उसके बारे में मैं पहले ही वीनी करके एक एक एप्लिकेशन का रिव्यू कर चुका हूँ आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आप जाके जरूर देखिएगा और आज की वीडियो का थमनेल देखके आपको तो पता चल गया होगा कि आज का वीडियो का टॉपिक क्या होने वाला है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Furns and Petal Application के बारे में तो Furns and Petal Application को यूज करके कैसे आप किसी को कोई gift order कर सकते हो किसी को gift भेश सकते हो, कोई भी fix type में या midnight delivery या standard delivery आप ले सकते हो वो सारे details के बारे में हम discuss करेंगे आज की इस वीडियो में और Furn and Petal application का ये service इंडिया के बाहर 120 से भी जाधा country में available है तो internationally किसी को gift करने का क्या procedure है वो भी सारा कुछ हम जाननेंगे आज की इस वीडियो में तो इस वीडियो को अंतक देखी और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल में नए हूँ तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकोन दपना मत भूलियेगा ताकि technology की related ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कॉस्त अब आप देख रहे हो टेकी बॉन So let's start तो दोस्तों आप अगर किसी occasion में या किसी particular person को कोई भी category हो Fern and Petal application को आप यूज करके किसी को कोई भी gift आप order कर पाओगे आप खुद के address पी भी gift delivery ले पाओगे या किसी को अपने address पे delivery के लिए gift order कर पाओगे वो इंडिया में रह सकता है या इंडिया के बाहर ये service available है तो वहाँ पर भी आप किसी को कोई भी gift order कर पाओगे वो बर्द्रे के हुआ या flowers हुआ या कोई भी occasion में कोई भी gift हुआ आप international भी delivery ले सकते हो या gift कर सकते हो किसी भी person को इस application को use करके तो सारा details हम लोग देख लेंगे आज की इस वीडियो में कैसे आप gift order कर पाओगे gift में कौन कौन सा category है क्या क्या आपको option मिल जाता है इसका सारा payment procedure भी हम discuss करेंगे तो next हम चले जाएंगे मेरे mobile के screen पर तो देखिए तो दोस्तो मैं आ चुका हूँ मेरे mobile के main screen पर जल्दी से open कर लेते है play store और play store open होते ही हम लोग search कर लेंगे funds and petals तो आप देख सकते हो funds and petals application का icon जल्दी से install बटन पे click कर देते है तो यह मेरे mobile पे install हो रहा है funds and petals, flowers, cakes, gift delivery application install हो चुका है यहाँ पे open बटन पे click कर के मैं open कर सकता हूँ यहाँ हम लोग सीधे चले हैंगे मेरे mobile के main screen पर आप देख सकते हो funds and petals application का icon जल्दी से click कर के open कर लेते है तो दोस्तो application open होती ही यहाँ पे क्या-क्या features है वो आप एक जलग यहाँ पे देख पाओगे और यहाँ पे क्या-क्या service आपको मिल जाएगा उसका भी एक summary आप यहाँ पे देख पाओगे और field आईने तरब नीचे आप done बटन पे click कर दोगे तो आपके सामने open हो जाएगा funds and petal application का main interface अब यहाँ पे क्या-क्या features और benefit है हम लोग एक-एक करके देख लेते हैं तो आपको नीचे मिल जाएगा application का 5 option home, category, offers, help और my account का तो पहले हम लोग अपना account login कर लेते हैं तो डाहिने तरब नीचे my account option पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको देदेना है अपना email id और फिर continue बटन पे click कर देना है या आप अपने google account से भी login कर सकते हो फिर आपको यहाँ पे देदेना है अपना नाम, mobile number, एक password set करना है password जो 8 character का होगा और alpha numeric होगा मतलब alphabets और numeric 120 नमबर डालके अपना password set करना पड़ेगा तो अपना account login के बाद उपर आप देखोगे my account option पे उपर आपको मिल जाएगा आपका नाम, mobile number, email id उसके बाद my orders का option, gift coupon का option आप अपना address save करके रख सकते हो saved address में आप यहाँ पे reminder set कर सकते हो my reminder option पे ticket history भी आपको यहाँ से मिल जाता है और उसके बाद मिलता है password change का और logout का option तो अभी हम लोग वापस home button पे चले आते हैं home button पे उपर आप देखोगे एक search bar मिल जाएगा यहाँ से कोई भी gift का नाम लिख के आप search कर सकते हो डाइने तरव उपर आपको मिल जाएगा card का option search bar के नीचे आपको बहुत सारे category मिल जाता है जैसे cakes, birthday, flowers, anniversary, plant, personalized, chocolate, new area fills, international, gift mall, combos, balloons यह सारे category से आप कोई भी product चूज कर सकते हो और gift के लिए order कर सकते हो नीचे भी आपको बहुत सारे category मिल जाते है जैसे birthday, flower, cakes, chocolate, plants, personalized, gift mall, combos, new arrivals का quick search option पे आप occasion wise gift सर्च कर सकते हो यहाँ पे आप दे दोगे occasion का name तो यहाँ से list से आपको occasion चूज कर लेना है और फिर gift type यहाँ पे चूज करना है और फिर नीचे submit बटन पे click करोगे तो यहाँ से कुछ recommended product का list चला आएगा वहाँ से आप कोई भी gift सर्च कर सकते हो नीचे और भी category आपको मिल जाता है जैसे personalized gift, same day delivery, gift for him, gift for her का option यहाँ से भी आप कोई भी gift चूज कर सकते हो order करने के लिए उसके बाद आपको मिल जाता है trending now का option और बहुत सारे gift ने जो offers and discount चलता है उसका भी details आपको मिल जाता है gift by personality type भी आपको choose करने का option मिल जाएगा जैसे music lover, teachers, travel lover, sports lover, tea lover, book lovers ऐसे की भी category आपको मिल जाते है उसके बाद हर category में कौन कौन सब gift available है वैसे भी आप search कर सकते हो जैसे cakes में variety of cakes, flowers में variety of flowers combo offer में भी बहुत सारे option आपको मिल जाते है plants में भी आपको बहुत सारे option personalized gift, digital gifts तो हर category में personality gift आप choose कर सकते हो इसके अंडर sub category से more gift option भी आपको बहुत सारे option मिल जाते है stop by occasion का भी आपको option मिल जाता है यहाँ पे और एक facility दिया गया है software country तो अगर आप international delivery करना चाहते हो जो की fern and petal 120 से भी जादा countries में available है तो software country option पे आप country चूज करके भी कोई भी country में gift भेज सकते हो अभी home button के बाएं तरब उपर आप three line button पे click करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ option मिल जाते है जैसे आपका नाम, account का option अगर आप कोई order करते हो तो order track करने का track order option उसके बाद home, software, category, same day delivery option में क्या क्या available है my orders का details, offers का details, health center, share option, rate the app, contact us और logout का option नीचे franchise inquiry और wedding inquiry भी आप यहाँ से available कर सकते हो और home option के बाद next option category option पे आप आओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा बहुत सारे categories का option तो यहाँ से कोई भी category चूज करके आप product चूज कर सकते हो gift करने के लिए और उसके बाद offers option पे आओगे तो कौन-कौन product में क्या-क्या offers चल रहा है उसका सारा details आपको यहाँ पे मिल जा रहा है और offers option के बाद help option पे आप आओगे तो कोई भी order या gift लेके आपको अगर कोई queries हो या कोई भी complaint आप raise करना चाते हो तो यहाँ पे general queries आप कर सकते हो order के against या ticket race कर सकते हो और यहाँ पे ticket history भी आप check कर सकते हो तो application का सारा features हमने देख लिया है अभी हम देख लेंगे यहाँ से कैसे कोई order आप कर पाओगे अपना gift और किसी के पास delivery कर पाओगे या खुद अगर आप delivery लेना जाते हो अपने address पे वो भी कैसे आप कर पाओगे तो यहाँ से पहले मैं कोई भी gift चूस कर लेता हूँ तो दोस्तों आप search bar से कोई भी product search कर सकते हो gift के लिए या कोई भी category select करके भी कोई भी product search कर सकते हो तो जब भी आप कोई भी product search करोगे तो यहाँ पे product का picture, name, average rating, total number of reviews, product का MRP, कितना percent discount है, final price क्या है, offers क्या-क्या available है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हो और product में और क्या-क्या variety है, payment में क्या-क्या offer है, कुछ frequently bought together, कुछ suggestive product का details, इस product का description, delivery info और care details सारा आपको यहाँ से मिल जाएगा particular customer का rating, reviews, gov, order किया है, कहां के लिए delivery हुआ है, कौन से location में delivery लिया है, यह सारा details और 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 भी suggestive product का option आपको यहाँ से मिल जाएगा नीचे आपको मिल जाएगा add to card और buy now का option, तो आपको बाहे तरब नीचे add to card option पे click कर देना है, तो यह product आपके card पे add हो जाएगा उसके पहले आपको choose करना है delivery location, तो आप direct pin code डाल के या अपना current location यूज करके भी delivery location set कर सकते हो अगर आपको pin code exact नहीं पता, तो don't know pin code option पे click करके डाइने तरब नीचे, आप जगा का नाम google map से search करके डाल सकते हो अभी आप कब delivery लेना चाते हो, तो यहाँ पे today's option पे आप देख सकते हो, आपको मिल जाता है express delivery, standard delivery, fix time delivery और midnight delivery तो express delivery में आपको लगेगा 49 rupees extra और एक 3 घंटे के time slot में delivery होगा, standard delivery में आपको कोई extra delivery fees नहीं लगेगा यहाँ पे आपको मिल जाएगा whole day का एक delivery time आप select कर सकते हो, fix time delivery अगर आप लेना चाते हो तो आपको 1 घंटे का एक slot मिल जाएगा यहाँ पे आपको 200 rupees extra delivery fees और अगर आप midnight delivery लेना चाते हो तो यहाँ पर भी आपको fixed time slot एक मिल जाएगा राद 11 से 12 बजे के बीच में पर आपको यहाँ पे 250 rupees extra delivery charges लगेगा same चीज आप tomorrow delivery के लिए भी choose कर सकते हो और अगर आप बाद में delivery लेना चाते हो तो latter option पे click करके आप यहाँ से delivery date select करके भी और time select करके delivery के लिए order कर सकते हो जो भी चीज आप order कर रहे हो उस gift के साथ अगर आप कुछ add on करना चाते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे add on का option मिल जाएगा तो यहाँ से आप कोई भी add on product gift के लिए choose कर सकते हो और field नीचे continue button पे click कर दोगे तो आपका product card पे add हो जाएगा तो डाइने तरब उपर card icon पे click करके आप card option पे जा सकते हो या डाइने तरब नीचे go to card option पे अगर आप click करोगे तो आपके सामने open हो जाएगा card का option तो यहाँ पे जो भी product आप gift करने के लिए choose किये हो product का picture, नाम, price, कब आप delivery लेना चाते हो उसका date, time जो आपने select किया product का price, discount, shipping charges, convenience charges लेके आपके सामने आजाएगा total payable amount और फिर नीचे आप proceed to checkout बटन पे click कर दोगे उसके बाद यहाँ पे आपको देना परेगा जो भी product receive करेगा उनका नाम, address, phone number एक alternate phone number optional है, email ID आप दे सकते हो और address type और फिर नीचे use this address option पे click कर दोगे तो delivery details save हो जाने के बाद आपको नीचे proceed to pay बटन पे click कर देना है और आपके सामने open हो जाएगा payment का option तो यहाँ से आप debit credit card से, net banking से, UPI payment pay टीए, mobi quick, free charge, pay later, wallet, ola money यह सारे payment option से अपना पसंदिदर payment option कर लोगे select और payment कर दोगे complete यहाँ पे COD option available नहीं है तो आपका payment हो जाएगा successfully complete तो इस procedure से इंडिया में कहीं भी आप gift order कर सकते हो अगर आप देश के बाहर किसी को gift करना चाते हो तो उपर category में आपको international choose कर लेना है तो आपके सामने open हो जाएगा international gift delivery बहुत सारे countries का option तो यहाँ से जिस भी country में आप delivery देना चाते हो अपना gift आपको यहाँ से choose करने ला है नीचे आपको list of countries we deliver to alphabetically order भी मिल जाएगा तो यहाँ से भी आप कोई भी country choose कर सकते हो और country choose करने के बाद उस country में कोई भी gift delivery के लिए कौन-कौन सा gift आपको मिल जाता है उसका सारा list आपके सामने open हो जाएगा तो यहाँ पे gift का picture, नाम, price, सभी चीज आपको मिल जाता है तो जब भी आप gift select करोगे यहाँ पे gift का picture, नाम, price, inclusive, all taxes कौन-कौन सा offers available है payment में, product का description, delivery info, care details तो यहाँ पे आपको पहले delivery के लिए city select कर लेना है और फिर delivery day choose कर लेना है और उसके साथ आपको मिल जाएगा delivery के लिए extra shipping charges कितना है उसका सारा details फिर आपको product को add to card बटन पे click करके अपने card पे add कर लेना है और फिर आप चले जाओगे अपने card option पे तो card option पे आप देख पाओगे product का picture, नाम, price, delivery date आपने जो choose किया है delivery time, delivery charges नीचे price details में product का price, discount, shipping charges, convenience charges और total payable amount फिर आपको नीचे proceed to checkout बटन पे click कर देना है फिर दुबारा यहाँ पे आपको दे देना है जिसको आप delivery देना चाते हो यह gift उनका नाम, address, pin code, mobile number, email id और address type और फिर नीचे use this address option पे click कर देना है अगर आप gift के साथ कोई message card भेज ना सकते हो तो उसका भी free एक option आपको आजाएगा आप free message card option पे select करके कोई भी message card भेज सकते हो free में आपके पास अगर कोई discount coupon पोड रहता है तो नीचे have a discount coupon option पे click करके आप discount coupon भी apply कर सकते हो और फिर नीचे have proceed to pay बटन पे click कर दोगे तो आपके सामने open हो जाएगा payment का option तो यहाँ पर ओई ही credit card, debit card, net banking, UPI, pay A.T.A, mobi quick, free charge, pay later, wallet और rolla money का option आजाएगा तो यहाँ से आप payment कर दोगे complete तो successfully payment complete करने से आपका gift order हो जाएगा placed तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपने देखा fund and petal application यूज करके कैसे आप international या देश में या खुद अपने घर पे किसी को कोई भी gift order करने के लिए यहाँ से कोई भी gift order कर पाऊगे इसका सारा category, account बनाना, payment procedure step by step मैंने आपके साथ share किया तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ फाइदा हुआ और technology के बारे में आपको कुछ नया सिखने को मिला अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक like कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ share किजिएगा अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकोन दबना मत भूलियेगा ताकि technology के related ऐसी वीडियो आपको आगे भी विलती रहे आप मुझे facebook, instagram और twitter में भी follow कर सकते हो link नीचे description में दिया हुआ है तो आज के लिए बस इतना ही दुबरा मिलते हैं किसी नए वीडियो में जहां सिखेंगे technology के बारे में नए कुछ क्यूंकि यहां बाटने से बढ़ता है आप मुझे comment करके बदाओ कि funds and petal application का ये service आपको कैसे लगा यहां से आप अगर कोई gift order करते हो तो आप अपना experience भी मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा क्यूंकि नीचे comment box आपके लिए है तो तब तक के लिए जैहीन बंदे मातरम बाई